अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे साथ हैं डॉक्टर Naeem uz Zafar, जो कि Pakistan Bureau of Statistics के Chief Statistician हैं। Pakistan Bureau of Statistics जो किसी भी मुल्क की सबसे बड़ी स्टैटिस्टिकल एक्सरसाइज होती है, वो शुरू करने जा रहे हैं, यानी Census. Census Pakistan में एक एक बहुत डिफ़िकल्ट सी चीज़ है, कभी वो नहीं होती, कभी हम जिस तरह 81 के बाद वो जाके 97 में हुई, कभी वो होती है तो उसमें बहुत सारे सवाल उठते हैं। तो आज ये इन्होंने हमें बहुत अच्छा सा एक Seminar भी दिया जिसकी आपको हमारे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे रिकॉर्डिंग भी मिलेगी। लेकिन यहाँ हम उनसे कुछ सीधा सीधा सवाल करेंगे कि जो Census एग्जैक्टली हम क्या करने जा रहे हैं उसके बारे में वो हमें बताएंगे। नईम साहब, सबसे पहले तो आप ये बताएं कि Census करना ज़रूरी क्यों है? वो एक आम आदमी जब Census का सुनता है तो उसको उससे क्या समझना चाहिए?
इस Census का बुनियादी मकसद है लोगों को शुमार करना। इसका पूरा निज़ाम है। जब लोग शुमार होंगे और जो बहुत ही बुनियादी ज़रूरियात हैं डेवलपमेंट की, बहुत ही बुनियादी दस्तरस चीज़ों पे जब उनके गैप्स का पता चलेगा, बहुत ही छोटे लेवल पे, तहसील पे, मोहल्ले पे, गांव पे, ज़िले पे, जब ही आप कोई मरबूत और इंक्लूसिव डेवलपमेंट प्लान बना सकेंगे। अभी मैं रिसोर्सेज़ की बात नहीं कर रहा, लेकिन अगर आपको पता ही नहीं होगा कि कितने लोगों के पास बुनियादी चीज़ें नहीं हैं तो आप कैसे प्लान बना सकेंगे? ये आपकी बेस है कि आपकी बुनियादी जो ज़रूरत है, तालीम, सेहत, मवासलात, रोज़गार, माइग्रेशन, सेहत, इस पे सूरत हाल है क्या, बहुत ही माइक्रो लेवल पर। जब आपको ये पता चले और फिर कितने लोगों के पास वो नहीं है, जब आपको बेहतर मनसूबाबंदी कर सकते हैं और उसके बाद ये बात कर सकते हैं कि इतने लोग अगर कैपेबल या काबिल हो जाएंगे तो मुल्क की तरक्की में और अपनी ज़ाती ज़िंदगियों को बेहतर बनाने के लिए वो क्या करेंगे, क्या चाहिए उनको। तो ये तो बुनियादी चीज़ है और हर शहरी का सिर्फ फ़र्ज़ नहीं है, उसका हक़ है। उसका हक़ है कि वो काउंट हो। वो जब काउंट होगा और उसको पता चलेगा एक शफाफ तरीके से कि मेरे पास ये चीज़ें नहीं हैं और दूसरों के पास हैं, जब ही एक जमहूरी अंदाज से, एक इंक्लूसिव अंदाज से हम इस गुफ्तगू आगे, आगे बढ़ाएंगे और मनसूबा साज़ों को फिर मजबूर करेंगे कि जनाब आप तवज्जो दें इन लोगों की डेवलपमेंट पर।
मेरे जहन में जिस तरह ये आता है कि पॉलिसी कुछ भी बने उसका जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो लोग हैं, वो बिल्डिंग ब्लॉक हर पॉलिसी का जो है वो इंसान है।
Population इंसान है,
और अगर हमें यही सही नहीं पता कि हम कितने हैं, और मतलब जिस तरह हम Census में करते हैं कि ये सिर्फ हम इंसानों को नहीं गिन रहे, उनको उनकी एग्जैक्ट क्वालिटीज के साथ, इनकी सेक्स क्या है, इनकी एज क्या है, क्योंकि हर एज की भी डिफरेंट ज़रूरियत है।
बिल्कुल ज़रूरत।
अच्छा, अब मुझे ये बताएं कि आ, हम अगले Census की तरफ जा रहे हैं। ये Census जो पिछले Census हुए हैं उससे कैसे मुख्तलिफ है?
देखिए, ये आपके इल्म में है कि पिछले जो भी Census हुए कन्वेंशनल मोड में हुए, कि आपके पास एक प्रिंटेड फॉर्म होता था, उस पर इन्यूमरेटर जाता था सवाल पूछने वाला, और वो घर से पूछता था कि जनाब कितने अफराद हैं, उनकी उम्रें कितनी हैं, जेंडर क्या है, तालीम, सेहत, रोज़गार और घर की हालत के बारे में बुनियादी सवालात करता था। इस दफ़ा ये सारा काम डिजिटली हो रहा है। अब डिजिटल में ये बात बताना बहुत ज़रूरी है कि हमारे Census एक पॉलिटिकल एक्सरसाइज है। हम चाहे कितना ही कहें कि ये डेवलपमेंट की एक्सरसाइज है, लेकिन हकीकत है कि वो रिप्रेजेंटेशन और रिसोर्स दोनों से जुड़ा हुआ है। ऐसे कुछ ममालिक इन्होंने डीलिंग कर लिया और फ्रीज़ कर ली है अपनी चीज़ें, हमने वो नहीं किया है, तो ये हकीकत है। तो अब जब हम काउंट करते हैं तो ये दोनों चीज़ें हमारे सामने आ जाती हैं, और जब रिसोर्स की और रिप्रेजेंटेशन की बात होती है तो फिर सूबों के दरमियान एतराज़ात आ जाते हैं, एक एक परवर्स इंसेंटिव भी आ जाता है, और सूबे की कोशिश होती है कि वो ज़्यादा शुमार हो जाए तो उसकी रिसोर्सेज पे दस्तरस ज़्यादा हो जाएगी और उसकी शायद नुमाइंदगी बढ़ जाएगी। इसका हमारे पास कोई जवाब नहीं है। ये डीलिंग तो अगर हुकूमती फ़ैसला करे, सियासी फ़ैसला होगा। आ, आ, बाकी जो आपने आ, बात की कि किस तरह मुख्तलिफ होगा, तो पिछले Census पे किसी न किसी सूबे का कोई ना कोई एतराज़ था। तो जब हमने इसका पूरा कॉन्सेप्ट बनाना शुरू किया तकरीबन डेढ़ या दो साल पहले, जब सी सी आई ने इसको अप्रूव करने के करीब थी, दो हज़ार बीस के अवाखिर में, दो हज़ार इक्कीस के अवाइल में इस पर ज़्यादा गुफ्तगू हो रही थी, तो ये हमारे जहन में अच्छी तरह बात थी कि ये ट्रांसपेरेंट नज़र आए, यानी अब जो भी निज़ाम बनाए, चाहे वो पेपर पेंसिल हो चाहे वो डिजिटल हो, वो ट्रांसपेरेंट नज़र आए। इसको सामने रखते हुए हमने पूरा डिजिटल निज़ाम बनाया। एक लाख छब्बीस हज़ार लोग एक महीने में ये इंफॉर्मेशन ले रहे होंगे, हर घर पे दस्तक देंगे। आप लोगों से दरख्वास्त है कि बराए मेहरबानी आप काउंट हों, ये आपका फ़र्ज़ तो है ही, लेकिन बुनियादी तौर पर आपका हक है। आप शुमार होंगे तब पता चलेगा कि आपकी दस्तरस है नहीं है, अगर कम है तो कितनी ज़रूरत है। अगर ये नहीं होगा तो ये चीज़ डॉक्यूमेंट भी नहीं हो पाएगी, तो ये आपका हक है। तो उस ट्रांसपेरेंसी को इंश्योर करने के लिए हमने ऐसा निज़ाम वज़ा किया कि ये जो टैबलेट्स हैं और इनको लेते हुए इन्यूमरेटर, ये कोई भी आदमी देख सकेगा, हमारे जो सेंटर्स हैं वहाँ देख सकेगा, सूबाई इंतज़ामिया देख सकेगी।
इसको टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल पे थोड़े से हम एप्रीहेंसिव भी हो जाते हैं, डर भी जाते हैं कि जी इसमें डेटा चुरा तो नहीं लिया जाएगा, कोई हैक तो नहीं कर लेगा, क्या सिक्योरिटी या कोई गलत किस्म की एंट्रीज तो उसमें नहीं कर देगा। इसको आपने काउंटर करने के लिए क्या निज़ाम बनाया?
तो उसमें मुख्तलिफ स्टेजेस हैं जहाँ ये रिस्क आते हैं, हार्डवेयर पर आते हैं, सॉफ्टवेयर पर आते हैं, डेटा जो आपका ट्रांसफ़र हो रहा होता है डिवाइस से, जो मवासलाती निज़ाम है, सेल फ़ोन के जो टावर्स हैं, फिर वहाँ से जो आपके सर्वर में ट्रांसफ़र हो रहा होता है, यहाँ इसके इम्कानात थोड़े ज़्यादा होते हैं। वहाँ हर मुमकिन कोशिश की गई है कि बहुत, और इसमें जो हमारे सरकारी इदारे हैं जो उनकी अपनी साख है और ये एक्सपीरियंस है करने का, वो हमारे सब साथ शामिल है। तो हमने हर मुमकिन कोशिश की है कि एक बहुत ही महफूज भरोसे वाला इंतज़ाम हो कि वो ट्रैफिक को भी देखे, वो इस तरह के हैकिंग को, ब्रीचेस को भी वो प्लग करे, गार्ड करे, कोई डेटा ना चुरा सके। बहुत ही कौमी हसास डेटा ये, तो हर मुमकिन इंतजाम किए हैं और इंशाल्लाह नहीं होगा ऐसा।
पूरी एक्सरसाइज कितना टाइम लेगी?
इन्यूमरेशन जो फील्ड वर्क है वो तो एक महीना लेगा, लेकिन उसमें हमें कुछ हफ्ते चाहिए होंगे क्योंकि उसमें वैलिडेशन के होते हैं कि कोई सिग्निफिकेंट डिपार्चर नहीं है, डेटा मेक सेंस कर रहा है, जो भी आके डेमोग्राफिक ट्रेंड्स हैं, और वो करके इंशाल्लाह ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा क्योंकि जो टेबुलेशन में जो बहुत बुनियादी चीज़ें चाहिए वो हमने पहले ही उनको एंटिसिपेट करते हुए इलेक्शन कमीशन से कोऑर्डिनेट करके हमने वो एनटीसी के सर्वर में डाली हैं वो चीज़ें, तो टेबुलेशन बहुत जल्दी हो जाएगी और विद इन फ्यू वीक्स इंशाल्लाह हम कौम के साथ ये शेयर करेंगे, सीसीआई के आगे रखें। असल जो डेडलाइन थी हमारी इकतीस दिसंबर को हमने रिज़ल्ट देने थे, लेकिन पहले जो पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी थी, मुल्क के माशी हालात ऐसे थे कि उसमें बहुत सारी चीज़ें हम टाइमली प्रोक्योर नहीं कर पाए। एक लाख छब्बीस हज़ार टैबलेट्स सबसे बड़ी चीज़ थी, वो नादरा ने प्रोक्योर की और काफ़ी मुश्किलात थी उनको माशी हालात की वजह से। फिर सैलाब की वजह से एक जो सूरत हाल पैदा हुई, अगेन रिसोर्स कॉन्स्टेंट था और सारी मुल्क की तवज्जो वहाँ लग गई, तो उस बिना पर हमारे तकरीबन चार पाँच महीने हमारे ज़ाया हुए, वरना शायद अगर दिसंबर नहीं तो जनवरी के अवाइल में हम दे देते। अब हमें उम्मीद है कि देखें मार्च के एंड में या अप्रैल में इंशाल्लाह हम नताइज दे देंगे।
ओनरशिप इस Census की पैदा करना बहुत ज़रूरी है और वो Census करने से पहले, ताकि जब इसके नताइज आएँ तो उस पर किसी भी इदारे को, किसी भी सूबे को, किसी भी इवन कौमियत को मैं बहुत खुल के कहूँगी कि ये एतराज़ ना हो कि जी हमें कम गिना गया है या किसी को ज़्यादा गिना गया है। इस ओनरशिप क्रिएट करने के लिए आप क्या कर रहे हैं?
देखिए इसमें ये जो चीज़ आपने कही, सीसीआई की भी यही डायरेक्शन थी कि ये चीज़ मुशाहिदे में, तजर्बे में है। तो जब हमने इसमें इंगेजमेंट शुरू की दो हज़ार इक्कीस के आखिर में और बाईस के मिड तक चलती रही, उसमें हम चारों सूबों में और दोनों एरिया गवर्नमेंट्स में गए हैं और उसमें यूनिवर्सिटी से, एकेडमिया से, जो सिविल सोसाइटी, उससे हम अलहदा मिले हैं। और उसके बाद हमने प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन, जिसमें हमने चीफ सेक्रेटरी से लेके और डीसी तक हर सूबे में हमने पूरा पूरा दिन गुजारा है और उनको पूरा निज़ाम बताया है और उनको ये बताया है कि इसमें आपकी इन्वॉल्वमेंट ऑपरेशंस और कंडक्ट में भी है और मॉनिटरिंग में भी है, ये आपके एक्सेस में होगी लाइव प्रोग्रेस। तो अगर आपको कहीं महसूस होता है कि ये जो ज़मीन पर सूरत हाल है उसकी उसकी अक्कासी नहीं कर रहे नंबर, तो फ़ौरन फाउल प्ले का शोर कर सकते हैं, वो हमें रोक सकते हैं, वो अपनी कंप्लेन को लॉन्च कर सकते हैं। तो ये इनको पूरा निज़ाम बताया गया है। तो इसके बाद हमें उम्मीद है कि अभी तक हमें ट्रस्ट मिल रहा है और हमें ऐसी कोई चीज़ सामने नहीं आई।
और आम शहरी को सेंसिटाइज करने के लिए कोई मीडिया पे कैंपेन?
जी हाँ, बिल्कुल है, बिल्कुल है।
वो कब तक शुरू होगी?
वो चूँकि मैंने आपसे कहा कि अगर हम सही टाइम पर होते तो शायद हम कर चुके होते। अब विद इन वीक और टेन डेज़ जो एक मास मीडिया कैंपेन है, प्रिंट में, न्यूज़ में हम शुरू कर देंगे। सोशल मीडिया पे तो हम कर रहे हैं, लेकिन वो PBS की वेबसाइट के थ्रू है या इस तरह के, जैसे आज आपने मौका दिया PIDE में आके बात करने का, इस तरह के प्रोग्राम से। लेकिन मुल्क गीर लेवल पे अभी तक हमने इसीलिए नहीं की थी कि बहुत सारे डिलेज हुए थे और चीज़ें प्रोक्योर होने में, क्योंकि टैबलेट्स प्रोक्योर होंगे जब उसमें सॉफ्टवेयर जाएगा और वो टेलको से कनेक्ट होगा, उसकी वजह से थोड़े से डिलेज हुए, लेकिन now we are ready इंशाल्लाह।
एंड आई जस्ट होप कि ये जो भी आपकी कैंपेन है आम पाकिस्तानियों के लिए वो लोकल लैंग्वेजेस में भी है।
जी हाँ, सारी सारी इलाकाई ज़बानों में। और देखिए उसमें इंफॉर्मेशन का, सिटीज़नशिप का, इमोशंस का, राइट्स का, टेक्नोलॉजी का, ये सारी चीज़ों को सामने रख के हमने अपने जो मैसेजेस हैं और यही चीज़ फिर मीडिया की चॉइस में भी, तो ये सब चीज़ें हमारे सामने थी। तो हमने अल्लाह का शुक्र है चीज़ों को सोचा है, एंटिसिपेट किया, उसके बाद डिज़ाइन किया है। तो होपफुली कि इफ़ेक्टिव मैसेज होगा, लोगों को इस पर परसुएट करेगा कि उनका हक है और वो इसको बजाय कि भारी जिम्मेदारी के महसूस करने के इसको वो अपना हक समझेंगे और उसको एक्सरसाइज करेंगे जैसा वोट होता है। तो मैं बहुत होपफुल हूँ कि इंशाल्लाह कि हमारे मैसेज प्रॉपरली कम्युनिकेट होंगे और उनका जो सही बिहेवियर है वो हमें इंशाल्लाह मिलेगा।
Thank you so much Naeem साहब, एंड आई जस्ट होप कि एक बेहतरीन Census जो है वो हो और हमें एक्चुअली मतलब बीइंग अ डेमोग्राफर हमें बिल्कुल हमारी पहली पहली क्लासेस में बताया जाता था एक जुमला कि it's all about age and sex.
इंशाल्लाह इंशाल्लाह।
आपका एज और सेक्स स्ट्रक्चर है क्या? तो हम बहुत दफ़ा कहते हैं हाँ जी 207 था लेकिन अब हम शायद 220 है, नहीं हम 225 हैं। And with this census we would exactly know कि हम हैं कितने।
और बिल्कुल आपका बहुत शुक्रिया। मैं बस ये आपकी वसातत से ये बात कहना चाहूँगा कि जब इस पूरे सिस्टम को हमने डिज़ाइन किया तो हमें इन सेंसिटिविटीज़ का अंदाज़ा था, इसकी ज़रूरत का, अहमियत का था। और एक चीज़ जो हमारे मुकाबिल थी कि ये शफाफ नज़र आए, यही चीज़ हमारा गाइडिंग प्रिंसिपल रही है कि अगर ये शफाफ ली जाएगी जब ये क्रेडिबल Census होगा और इंशाल्लाह इस्तेहकाम Pakistan की ये ज़मानत बनेगा।
इंशाल्लाह। थैंक यू जी। बस Census शुरू होने वाला है और आप सबसे हमारी दरख्वास्त है कि इसको एक अपना हक समझ के इसमें हिस्सा लें। ये ये कोई सज़ा नहीं है कि जी एक बंदा आ गया है और आपसे वो फॉर्म भरने को कह रहा है। बहुत इस वक्त इस दफ़ा इसमें बेसिक इन्फॉर्मेशन रखी गई है। इवन आपसे आपके जो सी एन आई सी नंबर्स पिछली दफ़ा पूछे गए थे वो नहीं पूछे जाएंगे क्योंकि वो इस वक्त मकसद है ही नहीं। इस वक्त सिर्फ शुमार करना मकसद है। तो होपफुली जो मैंने इन्होंने भी बार बार स्ट्रेस किया कि ये आपका राइट है, गिने जाना आपका राइट है और इस Census को आप इसी तरह इस्तेमाल करेंगे। शुक्रिया।